इस वक्त हम बाबू सर्टाब की तरफ जा रहे हैं सकर्दू से आ रहे हैं और बाबू सर्टाब की तरफ उपर चड़ाई हम चाहरे हैं यह लगतार 45 किलो मीटर की चड़ाई है और रात के इस वक्त तकरीबन आठ बाच चुके हैं साइड साब आप देख रहे हैं कि ड्राइविंग कर रहे हैं अभी भी सुबा पांच बजे से शुरू है यह अमजे साब बैठे हुए है यह भी नहीं था कि आज इनोंने ना सोने का रिकार्ड काइम कर दिया है वो भी बैठे हैं खाज साब उने ख्रोड खाय हुए है यह अजमत अमजेत भाई यह आप स्लोप का नजारा ले रहे हैं यह लगातार चिड़ाई है यह बड़ी मुश्कल है तकरीबन इस लोग गाड़ी की स्पीड जो है तकरीबन 20-25 किलो मीटर के हसाब से हम चार रहे हैं और पहले दूसरे गेर में तो पांच बजे के निकले तो वो बेजाना होगा तो यह जो जोट नहीं होगा तो यह जो असकर्दू से हमारा बाबु सार्टाप का सफर है खास करके यह अमजद भाई को तो सो साल तक याद रहेगा हम कैसे आए उझे तो नहीं सकता है यह यह याद रहता है यह यह फरंट सीट पे पैठा हुआ और कल हम वाफसी तकरीबान लहोर अल्ला की मेरबानी से पहुंचेंगे और यह जो टूवर था लहोर से खंजरा तक का यह कल मुकमल होगा इंशाला है अभी हम तकरीबान 15-20 किलो मीटर चड़ चुके हैं और 25 किलो मीटर मजीद अभी बाकी है यह टोटल चड़ाई 45 किलो म अभी है और यह जहीर सब की हमद है यह सुबह से गाड़ी ट्राइब कर रहे हैं यह सुबह माँच बज़े से हम शुरू किया था हम अल्ला का बड़ा करम है यह मारत तोट जो था वो मेंस खंजराब हुंजा लाहुर से खंजराब कादिल हुंजा और शंग्रीला कर्दू जिलगत और मेरान का था जो कि हमने लागी मेर्मानी से कंप्रीट किया अब लका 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 शुकर है अजी साहिश सबाब कुछ कहना चाहेंगे नहीं सर भस हम थोड़ा कुछ के दिया है बस तना काफी है नहीं दोलो फट कहें हैं सब कुछ तो कह दिया है आपने मेरे